हेलो दोस्तों, आज हम आठ नंबर के kanha ji का यानी बूट तैयार करेंगे हम। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। इसके लिए हम सबसे पहले चेन ले लेंगे। चेन की संख्या देखिए हम बाईस लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस। देखिए यहाँ पे हम बतला दें बाईस चेन हम ले रखे हैं तो यहाँ बड़े यानी ये थ्री प्लाई का ऊन है। अगर आप ऊन चेंज करेंगी तो आपको चेन की संख्या घटाना पड़ेगा और इससे थ्री प्लाई से और भी मोटा ऊन से बनाएँगे तो बिल्कुल ठीक नहीं बनेगा। जितना इसे पतला ऊन से बनाया जाए उतना अच्छा बनेगा। तो थ्री प्लाई का ऊन से हम बता रहे हैं क्योंकि बहुत सारी बहनें जो कहती हैं कि नहीं पतला ऊन से हम नहीं बनाएँगे, हमें थ्री प्लाई का ऊन से आप बताइए। तो देखिए यहाँ पे हम थ्री प्लाई का ऊन से हम बाईस चेन ले रखे हैं। अब हम फंदे लेंगे। फंदे लेने के बाद ये सेकंड चेन पे हुक को डालेंगे। देखिए इस तरह हुक को डालें, मैं हमारे पास में तीन यहाँ पे फंदा हो गया, तीनों को एक साथ बंद करेंगे। फिर से फंदे लेंगे और फिर से तीन चेन हो गया, तीन फंदा हो गया हमारे पास, बंद करेंगे। फिर से फंदे लेंगे, हुक को डालेंगे, देखिए तीन फंदा हो गया, बंद करेंगे। तो फर्स्ट लाइन हम इसी तरह से बुन लेंगे। बहुत ही आसान है ये बनाना, बहुत ही आसान तरीका से हम आप लोगों को बतला रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए इस तरह से हम इसमें पहला लाइन बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। देखिए पहला लाइन कंप्लीट हो जाने के बाद में देखिए इस तरह से हम पहला लाइन इसे पूरा कंप्लीट किए। अब हम यहाँ पे एक चेन ले लेंगे, इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद देखिए हम इस पे अब फंदे को नहीं लेंगे, डायरेक्ट हुक को हम यहाँ पे डालेंगे और एक फंदा इस तरह निकालेंगे। अब हम दो का एक करेंगे।
बस इसी तरह से हमें बुनते चले जाना है, दो का एक। तो इस तरह से हम कितना लाइन बुन लेंगे, ये हमारा एक लाइन बुन चुके हैं, ये दूसरा जा रहा है, हम पांच लाइन इस तरह से बुन लेंगे। ये दूसरा लाइन जा रहा है, तीन लाइन और बुन लेंगे। तो इस तरह से चलिए हम इसे तीन लाइन में और बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं। जब इसे हम इस तरीके से बुन लेंगे तो फिर से पलटेंगे, पलटने के बाद जो जिस ढंग से हम अभी बुन रहे हैं उसी ढंग से हम फिर से इसे बुनना शुरू करेंगे। सिर्फ हमें एक जो पहला लाइन आप देखी वहाँ पे हम तीन फंदों को एक साथ बंद किए, बाकी जगह पे हम दो फंदों को एक साथ। बस इसी तरह से इसे बनाकर हम कंप्लीट करेंगे। पांच लाइन सबसे पहले हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम पांच लाइन बुनकर तैयार किए हुए हैं। अब पांच लाइन बुन लेने के बाद में आगे हमें किस तरह से बुनना है, छठा लाइन हम बुन रहे हैं यहाँ पे। देखिए ये एक, ये हो गया दो, तीन, चार, पाँच, पाँच और एक छः, छः हम बुन लेते हैं यहाँ पे। छः हम इस तरह से बुने, एक दो तीन चार पाँच छः सात हो गया, एक छः हमें यहाँ पे बुनना है, यानी कि ये जो एक था यहाँ पे चेन, ये एक कहलाया, ये दो हो गया, तीन चार पाँच छः। अब छः के बाद देखिए हमें किस तरह से बुनना है, ये एक छोड़कर अगला पे हुक को डालेंगे हम और इसे बुनेंगे, फिर से एक छोड़ेंगे, अगला पे हुक को डालेंगे, बुनेंगे। एक बीच करते हुए हमें बुनना है, एक छोड़कर अगला बुनना है, फिर से एक छोड़कर अगला में हुक को डाले बुने, फिर से एक छोड़कर अगला में हुक को डाले बुने। अब हम इस तरफ गिनेंगे कितना हमारा बचा हुआ है, एक दो तीन चार पाँच, और ये रहा छः हो जाएगा ये। तो चलिए हम यहाँ से, सॉरी हम यहाँ से बुनना शुरू करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, और ये क्या होगा छः हो जाएगा हमारा। देखिए यहाँ एक दो तीन वो, अगर आप पाँच पाँच भी यहाँ देती हैं तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये आठ नंबर के kanha ji का है। अब हम यहाँ पे इसे कट कर लेंगे इस ऊन को। अब इसका हम आउटलाइन देंगे। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे हम पाँच या छः इस तरफ रख लें, इसके बाद दो एक बीच करते हुए बुने और लास्ट में पाँच या छः। अगर आप इधर पाँच रख रही हैं तो इस तरफ भी पाँच रखें और बीच का जो बचता है उसमें दो का एक करते चले जाएं, यानी दो का एक जैसा हम बतला चुके हैं आप लोगों को। अब हम एक आउटलाइन देंगे, कोई भी कलर से आप आउटलाइन दे सकती हैं।
यहाँ पे जोड़ लेंगे हम, जहाँ हम कट किए हुए थे उसी जगह पे जोड़ रहे हैं। देखिए एक चेन हम ले लिए, यहाँ पे जोड़ रहे थे इसलिए एक चेन लिए। अब देखिए अब क्या करेंगे, अगला यहाँ पे हम फंदे को डालेंगे, हुक को डालेंगे और ये लेंगे, सॉरी यहाँ पे हमें फंदा भी लेना है। देखिए इस तरह से हम फंदे लिए, जो हम फर्स्ट में बतलाए थे उसी तरीका से है लास्ट में भी यहाँ पे हम लोगों को करना है। ये तीन का एक, फिर से फंदे लेंगे, फिर से हुक को डालेंगे, तीन का एक, सबों में अलग अलग बनाएंगे हम। अब यहाँ पे हमें ना घटाना है ना बढ़ाना है, सबों में अलग अलग आउटलाइन दे लेंगे। जैसा कि आप देख रही हैं वहाँ पे हम वाइट कलर से डाले हुए हैं, एक में हम मैरून से डाले हुए हैं। तो देखिए इस तरह से लास्ट तक हम यहाँ पे बना लेंगे। अब ये यहाँ ले आएंगे, यहाँ लाकर इसे हम कट कर लेंगे। टाइट कर लेंगे, इसे कट कर लेंगे। अब हम सुई धागा की मदद से यहाँ पे सी लेंगे। चलिए हम सिलना शुरू करते हैं। देखिए सिलने के समय में हम इसे पलट लेंगे, उल्टा तरफ कर लेंगे और उल्टा तरफ से सिलेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरह से ले आते हैं ताकि ये जो हम गांठ लगाए हैं वो पता ना चले, हमारा सामने ना दिखे। देखिए ये इसे निकालेंगे। अब हम यहाँ पे ये दोनों में, ये एक और ये एक, दोनों में इस तरह से सुई को डालेंगे। तो यहाँ पे हम इसे सबसे पहले इससे सिल लेंगे। ये हो गया। अब देखिए अब जितना भी ये ऊन है इसे हम इस तरह से सिलते हुए नीचे की ओर लेते जाएंगे। या तो आप कट कर सकती हैं, या आप पे डिपेंड करता है। देखिए यहाँ पे फिर से यहाँ सिल लेंगे, इसे दाबते हुए सिलेंगे देखिए, ताकि ये भी इस तरह से दब जाए।
अब अगर आपके पास एक्स्ट्रा है तो आप यहाँ कट कर सकती हैं, इसे कट कर सकती हैं। इसे भी हम थोड़ी दूर कट कर देते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे हो गया, इसे हम इस तरीके से सिल लेंगे। कोना इसका हम नहीं निकलने देंगे और सिल लेंगे। देखिए इस ढंग से, देखिए इस तरह से हम इसे भी यहाँ से यहाँ तक सी लेंगे। सिल लिए। अब यहाँ पे हम एक गांठ इसे पहले दे लेते हैं। ये एक गांठ पड़ गया। अब यहाँ से हम ले जाएँगे इस तरह से सुई को, यहाँ से फिर से यहाँ से लाएँगे इस ढंग से। और देखिए अब इसे हम थोड़ा सा टाइट करेंगे, इस तरीके से टाइट कर दिए। यहाँ पे टाइट करने से ये इसका आकृति चेंज हो जाता है। अब यहाँ पे हम गांठ लगा देंगे, एक गांठ और लगाएँगे मजबूती के लिए। चलिए अब हम इसे ऊन को कट कर लेंगे हम यहाँ पे। अब इसे पलटेंगे। देखिए ये जो हम यहाँ पे घुमाएं इस तरह से, तो ये आपका यहाँ सोल तैयार हो गया। ये देखिए यहाँ पे इस ढंग से, तो ये हो गया। अब ये इस तरीके से आ जाएगा आपके kanha ji को। देखिए यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा, तो ये सुंदर सा बनकर तैयार हो जाएगा। आप इसे कई रंग में बना सकती हैं। यहाँ पे देखिए देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।